Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम ट्वेल्थ DECEMBER का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like, share and subscribe. यहाँ पर हम फर्स्ट न्यूज़ में डिस्कस करेंगे कि इंडिया का तालिबान को लेकर जो स्टांस है वो कैसे चेंज हो रहा है। तो for the first time since Kabul fell to the Taliban last August, India ने ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोवाइड की है, इमरजेंसी लाइफ सेविंग मेडिसिन यहाँ पर प्रोवाइड की है अफगानिस्तान को। और ये जो भी हमने मेडिसिन दी हैं वो हमने वहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के रिप्रेजेंटेटिव्स को दी हैं। तो इंडिया ने यहाँ पर डिमार्केशन करने की कोशिश की है कि हम यहाँ पर अफगानिस्तान के लोगों को ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोवाइड करते रहेंगे, भले ही हम यहाँ पर तालिबान को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं। तो by sending the first consignment of medicine to Afghanistan, New Delhi has made its intent clear कि हम डिप्लोमेटिक टॉक्स भी कर सकते हैं तालिबान के साथ, लेकिन हम यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं between the Taliban regime and the people of Afghanistan. Afghanistan में, अफगानिस्तान के लोगों में जो इंडिया को लेकर गुडविल है हम उसको मेंटेन करने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर जो भी ह्यूमैनिटेरियन एड है वो हम प्रोवाइड करते रहेंगे to the people of Afghanistan through the United Nations and its agencies. Medicine provide करते रहेंगे by the W H O, food grains provide करते रहेंगे through the World Food Programme. अभी जो डिमार्केशन है कि हम यहाँ पर तालिबान रिजीम और पीपल ऑफ अफगानिस्तान में डिमार्केट करने की कोशिश करेंगे, डिस्टिंक्शन करने की कोशिश करेंगे। ये कहना बहुत आसान है लेकिन करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि जो तालिबान है, जो यूएन एजेंसीज की एक्सेस है वहाँ पर, उसको बहुत रेगुलेट करता है। तो ऐसे में ये बोलना कि हम यूएन एजेंसीज के थ्रू यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोवाइड कर लेंगे, ये थोड़ा डिफिकल्ट होने वाला है। अब इंडिया का इंस्टांस कहाँ रहा है, क्या रहा है, तो इंडिया ने यहाँ पर तालिबान से बातचीत करना तो शुरू ही कर दिया था। इंडिया ने पिछले 20 साल में काफ़ी प्रोजेक्ट्स यहाँ पर बनाए हैं अफगानिस्तान में, और उन जो भी हमने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है उस इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है। दूसरी बात, इंडिया ने कुछ कंडीशंस रखी हैं। इंडिया ने ये बोला था जो गवर्नमेंट होनी चाहिए अफगानिस्तान में वो इंक्लूसिव होनी चाहिए, विमेन को रिप्रेजेंट करे, माइनॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करे, लेकिन तालिबान की ऐसी गवर्नमेंट नहीं है जो कि यहाँ पर माइनॉरिटीज़ और विमेन को रिप्रेजेंट कर रही है। दूसरी बात, हमने ये बोला था कि जो भी हम एड प्रोवाइड कराना चाहते हैं वो अनइम्पीडेड होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो पाकिस्तान है वो कुछ ऑब्स्टेकल्स क्रिएट करता रहता है। फॉर एग्जाम्पल, हम यहाँ पर वीट प्रोवाइड कराना चाहते थे, लेकिन पहले पाकिस्तान ने ये बोला नहीं ये जो वीट है पाकिस्तान के ट्रक्स में जाएगा, फिर यहाँ पर पाकिस्तान ने बोला नहीं ये अफगानिस्तान के ट्रक्स में जाएगा। तो ऐसे में जो पाकिस्तान है वो कुछ ऑब्स्टेकल्स क्रिएट करता रहता है। फिर यहाँ पर एन एस की भी मीटिंग हुई थी जो कि इंडिया ने ही होस्ट की थी, चाइना और पाकिस्तान ने उस मीटिंग को स्किप किया था। उसमें हमने दिल्ली डिक्लेरेशन में भी यही बातें बोली, जो गवर्नमेंट होनी चाहिए वो यहाँ पर इंक्लूसिव होनी चाहिए। साथ ही अगर यहाँ पर इंटरनेशनल कम्युनिटी रिकॉग्नाइज करने की कोशिश कर रही है कि तालिबान को रिकॉग्नाइज किया जाए तो वो थॉटफुल और कलेक्टिव मैनर में होना चाहिए। इसके अलावा हमने ई वीज़ाज़ की फैसिलिटी भी कर दी है, लेकिन ई वीज़ाज़ की फैसिलिटी का भी ज़्यादातर या जो अफगानीज़ हैं वो फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं, या वहाँ पर जो इंडियंस हैं वो भी उतना फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। सिर्फ 200 ई वीज़ाज़ ही अभी तक ग्रांट किए गए हैं। इसके अलावा जो भी हमने वहाँ पर प्रोजेक्ट्स बनाए जैसे कि सलमा डैम, पुलु खुमरी, इसको यहाँ पर प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। फिर जो यूएसए वो अपनी वेपनरी छोड़कर चला गया तो तालिबान वाले उसका गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं, तो ऐसे में कुछ सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से भी थ्रेट्स हैं।
आगे चलते हैं। अब जो पंजाब है, पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच किया है और पंजाब का ये कहना है जो बीएसएफ का जूरिस्डिक्शन 15 से 50 किलोमीटर कर दिया गया है, ये जो फेडरल सिस्टम है उसको इरोड करता है। अब ये अप्रोच किया गया है under article 131 of the constitution. अब जो आर्टिकल 131 है वो सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल जूरिस्डिक्शन है। ओरिजिनल जूरिस्डिक्शन में यहाँ पर बात की गई है कि सेंटर और स्टेट्स के बीच में कोई डिस्प्यूट हो या स्टेट और स्टेट के बीच में डिस्प्यूट हो तो वो under article 131 of the constitution को डील किया जाएगा। अब पंजाब का यही कहना है कि 15 से जो 50 किलोमीटर का जूरिस्डिक्शन कर दिया गया है ये स्टेट से कंसल्ट नहीं किया गया, तो stating that the notification was made without consulting. और दूसरी बात यहाँ पर ये है जो पुलिस और लॉ है वो स्टेट सब्जेक्ट हैं, तो यहाँ पर जो सेंटर वो पावर को असर्व करने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर बीएसएफ का जूरिस्डिक्शन बढ़ाकर। ये हम डिस्कस कर लेते हैं। Mumbai Geneva Air India passenger flight जो थी लगभग 50 साल पहले एक क्रैश हो गई थी और इस फ्लाइट में होमी जहांगीर भाभा जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट है वो भी थे। अब यहाँ पर एक माउंटेनियर गया था लगभग 2013 में, उसको यहाँ पर एक बॉक्स मिला, उस बॉक्स के ऊपर लिखा था मेड इन इंडिया और उसके अंदर बहुत सारे जैम्स थे। तो यहाँ पर कोशिश की गई कि ये जो बॉक्स है किसको बिलोंग करता है, लेकिन नहीं पता चल पाया ये बॉक्स किसको बिलोंग करता है। तो यहाँ पर डिसाइड किया गया बाय द गवर्नमेंट कि इसको डिवाइड कर देंगे जो ये चैमोनिक्स म्यूनिसपैलिटी और जो डिस्कवरर है जिसको ये मिला है। अब ये जो चैमोनिक्स है ये आपको पता होना चाहिए फ्रांस में एक विलेज है। आगे चलते ही आपने नाम देख लिया होगा आई होप, ये चैमोनिक्स। तो report in the Washington Post said the young mountaineer had in 2013 climbed atop a glacier and found a box with Made in India written on it. ये जो चैमोनिक्स है फ्रेंच विलेज है that sits on the country's eastern edge. Myanmar में कू हो गया था तो वहाँ से रेफ्यूजी इंडिया में आ रहे थे। सेंटर ने ये डायरेक्टिव निकाला था कि किसी भी रेफ्यूजी को यहाँ पर एंटर नहीं होने दिया जाएगा, लेकिन मिजोरम ने इस डायरेक्टिव को डिफाई किया और रेफ्यूजीज़ को आने दिया। अब मिजोरम जो है उसने स्कूल्स में भी ये जो रेफ्यूजी के बच्चे होंगे उनके यहाँ पे अलाउ किया गया है कि आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, हम डिस्कस नहीं करेंगे। अब यहाँ पर विमेन को एल्योर करने की कोशिश की जा रही है कि विमेन वोट दें। अब यहाँ पर जो तृणमूल कांग्रेस है इसने अपने मैनिफेस्टो में गृह लक्ष्मी स्कीम की बात की गई in Goa under which every household women, तो यहाँ पर हर विमेन को पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे कैश ट्रांसफर की तरह इररिस्पेक्टिव ऑफ their income. अब भले ही वो एलिट विमेन हो, बीपीएल विमेन हो, यहाँ पर उसको पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे। ऐसी ही कुछ स्कीम यहाँ पर कांग्रेस ने भी अनाउंस की है। कांग्रेस ने भी अपने मैनिफेस्टो में बोला है कि विमेन का रिक्रूटमेंट यहाँ पर बढ़ाया जाएगा पुलिस फोर्सेज में। इसके अलावा एक लाख रुपए क्रेडिट किए जाएंगे फॉर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और यहाँ पर थर्टी परसेंट रिजर्वेशन किया जाएगा गवर्नमेंट में फॉर वुमेन। ऐसे ही आपकी भी कुछ स्कीम्स हैं। आगे चलते हैं। उमिया माता, उमिया माता जो है the deity of the Kadwa Patidar sect, ये आपको पता होना चाहिए कि ये जो पाटीदार सेक्ट है तो बेसिकली यहाँ पर पाटीदार सेक्ट की जो डेटी है उमिया माता। आगे चलते हैं। यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, ये हम डिस्कस कर लेते हैं। तो मैंने आपको कुछ टाइम पहले बताया था कि सेंटर जो है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स करने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे में सिक्सटी पॉइंट एक्शन प्लान निकाला है। अब सिक्सटी पॉइंट एक्शन प्लान में कुछ रिफॉर्म्स की बात की गई थी कि कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर यहाँ पर जो ऑफिसर्स हैं उनको ट्रेनिंग देनी है, तो training of officers in various aspects of infrastructure in both the centre and the states, expertise को यहाँ पर इन्फ्यूज़ करने की कोशिश करनी है। इसके अलावा यहाँ पर परफॉर्मेंस बेस्ड टारगेटिंग की जाएगी, री इंजीनियरिंग किया जाएगा डिपार्टमेंट्स का। तो यहाँ पर कुछ सिक्सटी पॉइंट एक्शन प्लान था। अब जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने उन एरियाज़ को आइडेंटिफाई करना शुरू कर दिया जहाँ पर जूनियर लेवल जो ऑफिसर्स हैं मिनिस्ट्रीज़ में उनको इंडक्ट किया जाएगा। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि कुछ ऐसे स्पेसिफिक असाइनमेंट्स होते हैं जिनके लिए सेक्टर एक्सपर्ट्स की ज़रूरत पड़ती है। 2017 में नीति आयोग ने भी अपने थ्री ईयर एक्शन एजेंडा में और sectoral group of secretaries on governance ने भी ये बात बोली थी कि हमें एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है, तो ऐसे में ये सारे रिफॉर्म्स लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पर एक इंसेक्ट का नाम है Thrips parvispinus, an invasive insect from Indonesia. तो इंडोनेशिया में सबसे पहले देखा गया था 2015 में। अब ये इंडिया में काफ़ी क्रॉप्स को, यहाँ पे चिली क्रॉप्स को बर्बाद कर रहा है। तो थ्रिप्स पेरविस्पिनियस ये इन्वेजिव इंसेक्ट है, सबसे पहले ये यहाँ पर देखा गया था इंडोनेशिया में। ये जो इंसेक्ट है, अब इसको पेस्टिसाइड की वजह से ये इसका इतना ज़्यादा यहाँ पर कहर देखने को देखा जा रहा है क्योंकि पेस्टिसाइड की वजह से इसके अंदर रेजिस्टेंस डेवलप हो गई। तो due to excessive use of pesticide the insect has developed resistance, it has spread to vegetable crops including drumstick also. तो यहाँ पर काफ़ी क्रॉप्स जो हैं वो ख़राब हो रही हैं इसकी वजह से। अब यहाँ पर एक कमेटी बनाई गई है सेंटर के द्वारा to promote the Indian languages, और यहाँ पर जो कमेटी है उनको यहाँ पर चेयर कर रहे हैं चामू कृष्णा शास्त्री। तो newly appointed chairman of the centre's high powered committee for promoting Indian languages believes. अब इनका यही कहना जो लैंग्वेज है उसको हमेशा टूल की तरह यूज़ किया जाता है डिवाइड करने के लिए, लेकिन इसको हम यूज़ कर सकते हैं लोगों को यूनाइट करने के लिए भी। तो इन 2017 इनको इससे पहले पद्मश्री भी मिल चुका है for his contribution to the literature and education. तो बस आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर सेंटर ने कमेटी बनाई है for the promotion of Indian languages और उसके ये चेयरमैन है। अब यहाँ पर डीआरडीओ ने दो टेस्ट फायर किए हैं। तो पहला तो यहाँ पर टेस्ट फायर किया गया है पिनाका मिसाइल का, एक्सटेंडेड रेंज पिनाका मिसाइल का। इसकी जो रेंज है सत्तर किलोमीटर है। इससे पहले वाली जो अभी इंडक्टेड है उसकी रेंज सिर्फ पैंतालीस किलोमीटर है। इसके अलावा यहाँ पर दूसरी चीज़ टेस्ट की गई stand off anti tank missile, तो संत। इस आर्टिकल में जो डेटा है वो हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि डेटा हम पढ़ चुके हैं, जीडीपी का डेटा क्या रहा है। अब ऑथर का ये कहना है जो गवर्नमेंट है वो सप्लाई साइड मेजर्स पे ज़्यादा यहाँ पर फोकस कर रही है, लेकिन गवर्नमेंट को यहाँ पर डिमांड साइड मेजर्स पे फोकस करना चाहिए। तो continues to harp on supply side measures and the ability to turn the economy around. Supply is relevant only if there is matching और एक्सेस डिमांड। जो मार्केट उसमें डिमांड नहीं है तो डिमांड को बढ़ाने की ज़रूरत है। तो डिमांड को कैसे बढ़ाया जाए, गवर्नमेंट को उस पर फोकस करना चाहिए, ना कि सप्लाई साइड मेजर्स के ऊपर ही रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में क्या किया जा सकता है, तो टैक्सेस कट किए जा सकते हैं ताकि लोगों के पास ज़्यादा पैसा हो खर्च करने के लिए और यहाँ पर इकॉनमी में मल्टीप्लायर इफेक्ट देखने को मिले। यहाँ पर फाहीन की बात की गई तो फाहीन आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री में।
कि ये बुद्धिस्ट मॉन्क थे फ्रॉम चाइना जो कि इंडिया आए थे, ये बुद्धिज्म की स्टडी करना चाहते थे, जिसकी वजह से इंडिया आए थे। तो thus a Buddhist monk from China Fahien decided to come to the land of the Buddha in 399 400 CE। तो इन्होंने काफ़ी अपने रिकॉर्ड्स में काफ़ी बातें बताई हैं इंडिया के बारे में। तो उस समय बुद्धिज्म ज़्यादातर स्टेट रिलीजन हुआ करता था across the plains of India. Kings vied to make offerings and patronise monasteries. तो यहाँ पर बुद्धिज्म को काफ़ी पेट्रोनाइज भी किया जाता था by the kings. Fahien's travelogue also records the royal past of the Mallas of Kushinagar. तो इनके जो ट्रेवलॉग है उसमें यहाँ पर मल्लास ऑफ कुशीनगर के बारे में भी पता चलता है। इसके अलावा it also honourably notes the Kashyap Matanga who carried the Buddha's message to China. तो इनके जो रिकॉर्ड्स उसमें कश्यप मातंगा के बारे में भी पता चलता है। यहाँ पर विनायक पीठिका की भी बात की गई तो वो भी देख लेते हैं। The purpose of Fahien's travels to the Buddha's land was to take with him the Vinaya Pitaka. तो ये यहाँ से विनायक पीठिका को लेकर जाना चाहते थे, जो कि कोड है for the good governance. That is why his travelogue became known as a record of Buddhistic kingdoms translated from old Chinese to modern English. तो ये जो इनकी जो भी रिकॉर्ड्स थे उनको यहाँ पर ट्रांसलेट किया गया to the English by Scotsman James Legge in 1886। अब ऑथर ने यही बोला है जो इंडो चाइना रिलेशंस है, हम इंडो चाइना रिलेशंस को इस बेसिस के ऊपर बिल्ड करने की कोशिश करें, ह्यूमैनिटेरियन यूनिवर्सलिज्म के बेसिस पे बिल्ड करने की कोशिश करें, ना कि जिंगोइस्टिज्म नेशनलिज्म। तो ये जो एक्सेसिव नेशनलिज्म है उसके बेसिस पे बिल्ड करने की कोशिश ना करें, बल्कि हम ह्यूमैनिटेरियन यूनिवर्सलिज्म जो कि यहाँ पर बुद्धिज्म के प्रिंसिपल्स है उसके ऊपर बिल्ड करने की कोशिश करें। अब जो टॉर्नेडोज हैं, टॉर्नेडोज यूएस में काफ़ी देखने को मिल रहे हैं, तो इसका क्या रीज़न हो सकता है, क्या इसको हम क्लाइमेट चेंज से लिंक कर सकते हैं? तो उसके बारे में स्टडीज़ चल रही हैं। तो there is not yet a complete understanding of how and if climate change affect the frequency of strength of tornadoes, क्योंकि पिछले कुछ समय में देखा गया कि क्लस्टर ऑफ टॉर्नेडोज जो है वो यूएस को हिट कर रहे हैं। तो ये सारी देखने वाली बातें हैं। इंडियन ओरिजिन प्रोफेसर, तो Indian origin professor Neeli Bendapudi has created history as the first woman and person of color. तो she is the first woman and person of color to be named as the president of America's prestigious Pennsylvania State University. तो पेंसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी की ये पहली वुमेन और पहली पर्सन ऑफ कलर हैं जो कि यहाँ पर प्रेसिडेंट बनी है। अब ये जो न्यू कैलेडोनिया है ये अपने यहाँ वोटिंग कराएगा कि इनको फ्रांस के उसमें रहना है या फ्रांस से पूरी तरीके से अलग हो जाना है। अब ये इसीलिए ऐसा करा रहे हैं क्योंकि एक 1988 में पैक्ट साइन हुआ था, तो उसमें बात की गई थी कि सारे मैटर्स तो यहाँ पर ट्रांसफ़र किए जाते हैं from the French state to New Caledonia, लेकिन यहाँ पर कुछ मैटर्स हैं जो अभी भी फ्रांस के अंडर ही रहेंगे, जैसे कि powers over defence, security, justice, foreign affairs and currency. तो ये जो मैटर्स है अभी भी फ्रांस के अंडर ही फॉलो होते थे, लेकिन अब ये लोग ये रेफरेंडम करा रहे हैं कि हमें रहना है या नहीं रहना है। तो South Pacific archipelago of New Caledonia decide Sunday whether to break away from France. तो अभी फ्रांस से ब्रेक अवे करने की बात कर रहे हैं, ये अभी भी फ्रांस की कॉलोनी ही मान सकते हो आप, क्योंकि यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मैटर्स है वो अभी भी फ्रांस के अंडर ही आते हैं।
अब नेटिव कानक्स जो हैं वहाँ पर वो इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, लेकिन बाकी जो लोग हैं टेरिटरी में उनका ये कहना है कि हमें अभी भी फ्रांस का ही पार्ट रहना चाहिए। तो who want the territory to remain part of France, तो बाकी लोग चाहते हैं कि फ्रांस की ये टेरिटरी रहे, लेकिन जो वहाँ के नेटिव्स हैं वो चाहते हैं नहीं ये फ्रांस की टेरिटरी ना रहे और हमें यहाँ पर कंप्लीट सॉवरेनिटी हमारी होनी चाहिए। न्यू कैलेडोनिया फ्रांस के मिलिट्री बेसेस भी हैं, तो न्यू कैलेडोनिया में भी यहाँ पर फ्रांस का मिलिट्री बेस है। तो यहाँ जो फ्रांस है इस मिलिट्री बेस के चलते रीजनल में सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, तो हो सकता है कि वो सिक्योरिटी ना प्रोवाइड कर सके, एक बार ये जो न्यू कैलेडोनिया है ये अलग हो जाएगा। हाई एफिशिएंसी लो लॉसेस। अब ये जो उदय थी, उदय, उदय जो थी उज्जवल डिस्कॉम अश्योरेंस योजना, ये बात करती है कि हमें A T and C losses कम करने थे, तो एग्रीगेट टेक्निकल और कमर्शियल लॉसेस कम करने थे डिस्कॉम्स के लिए, और जो average cost of power supply और जो एवरेज रेवेन्यू रियलाइज्ड है इसका डिफरेंस जीरो कर देना था। तो कॉस्ट ऑफ पावर सप्लाई और रेवेन्यू रियलाइज्ड का जो डिफरेंस है वो जीरो कर देना था और A T and C losses कम करने थे। अब कैसी रही है ये स्कीम, तो private sector power distribution companies की जो एफिशिएंसी है वो तो इंप्रूव हुई है, लेकिन स्टेट ओन्ड जो काउंटर पार्ट्स हैं उनकी एफिशिएंसी इतनी ज़्यादा इंप्रूव नहीं हुई है। अब ये जो उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना है इसका जो टारगेट यहाँ पर था वो अचीव नहीं हो पाया है, तो यहाँ पर एक और नई स्कीम अनाउंस की गई थी rupees three point three zero lakh crore की incentive based reform scheme for discoms earlier this year with similar operational targets. तो जैसे इसमें टारगेट्स थे वैसे ही इसमें भी कुछ टारगेट्स बनाए गए हैं। अब ये जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं के वी सुब्रमण्यम, इनका टेन्योर खत्म हो रहा है। अब यहाँ पर नेक्स्ट कौन हो सकते हैं, तो यहाँ पर तीन कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया है, तो जो भी होगा हम बाद में देख लेंगे। अब जो सिलेक्शन कमेटी है वो यहाँ पर chairman of the fifteenth finance commission N K Singh head कर रहे हैं, वो यहाँ पर डिसाइड किया जाएगा कि यहाँ पर जो नेक्स्ट चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर है वो कौन होने वाला है। अब यूएस ने यहाँ पर डिसाइड किया कि हम स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व से 18 million barrels of crude oil market में बेचेंगे ताकि यहाँ पर जो ऑयल के दाम है वो कम हो सके। अब यहाँ पर सप्लाई बढ़ जाएगी और डिमांड को मैच करने लगेगी, तो ऑफकोर्स ये जो प्राइसेज है वो नीचे आ जाएंगे। तो बाकी तो आज के न्यूज़पेपर में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आया। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.